Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे assessment worksheet number nine for class eighth. विषय सामाजिक विज्ञान है और ये वर्कशीट आपके लिए फोर्टीन ऑफ दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो वर्कशीट है प्यारे बच्चों, उसमें हमें टेन एमसीक्यूज क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर हम डिस्कस करेंगे। सो वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए आज की वर्कशीट में क्या दिया गया है। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा आप कोशिश कीजिए खुद से जो है एक बार इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए और बाद में आप अपने आंसर जो है वो मैच कीजिए, क्योंकि ये जो एमसीक्यूज क्वेश्चंस हैं ये आपकी जो प्रीवियस वर्कशीट्स हैं उन्हीं के ऊपर बेस्ड हैं, तो आप इजीली इनको सॉल्व कर सकते हो। निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्पों के सामने दिए गए गोले को पेन या पेंसिल की सहायता से काला आपको यहाँ पर करना है। पहला प्रश्न है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा किसने दिया था? तो ये नारा किसने दिया था? बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी, दादा भाई नारोजी और गोपाल कृष्ण गोखले। तो बच्चों ये नारा किसने दिया था? ये नारा देने वाले थे बाल गंगाधर तिलक कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। ठीक है, freedom is my birth right, A जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है वो किसने की थी ये आपको यहाँ पर बताना है। Option A Dadabhai Naoroji, option B A O Hume, C है फिरोज शाह मेहता एंड डी है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो सही आंसर आपका बी हो जाएगा, ए ओ ह्यूम ने जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में की थी। नेक्स्ट देखिए प्रश्न तीन है, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कब किया था? ऑप्शन ए 1903 में, बी 1904 में, सी 1905 में और डी है 1906 में। तो बच्चों लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन वो कब किया था? 1905 में किया था। सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप करेंगे प्रश्न नंबर चार, आंध्र में स्वदेशी आंदोलन को किस नाम से जाना गया? ऑप्शन ए है वंदे मातरम, बी जनगणमन, सी है इंकलाब और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आंध्र में स्वदेशी आंदोलन को जो है वंदे मातरम के नाम से जाना गया। ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वंदे मातरम के नाम से जाना गया। नेक्स्ट देखिए बच्चों प्रश्न पाँच जो दिया गया है, प्रश्न पाँच है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपको दिया गया है, निम्नलिखित में से किस कानून के द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था मान ली गई थी? सही आंसर रहेगा आपका यहाँ पर ऑप्शन वैसे दिए गए हैं आपको, देखिए ऑप्शन ए है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1905, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। तो सही आंसर क्या रहेगा? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 के तहत कानून के द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था मान ली गई थी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, 1907 में विभाजन के पश्चात कांग्रेस के दोनों धड़ों में एकता कब स्थापित हुई? धड़ क्या मतलब होता है? हिस्से, ठीक है। तो कांग्रेस के जो अलग अलग हिस्से थे उनमें एकता कब स्थापित हुई थी? ऑप्शन ए 1911, ऑप्शन बी 1915, सी 1925 और डी है 1935। तो सही आंसर क्या रहेगा बच्चों? सही आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ से बी 1915, ठीक है, बी जो है हमारा राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए प्रश्न सात है, निम्नलिखित में से किनके समर्थन में गांधी जी ने 1918 में अहमदाबाद में हड़ताल किया था? तो किसके समर्थन में अहमदाबाद में हड़ताल की थी? नील की खेती करने वाले किसानों के लिए, मिल मजदूरों के लिए, ए और बी दोनों, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो अहमदाबाद में जो हड़ताल की गई थी 1918 में वो की गई थी मिल मजदूरों के लिए। बी जो है बच्चों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए प्रश्न आठ है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने ब्रिटिश सरकार द्वारा दिए गए नाइटहुड की पदवी लौटा दी थी? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, बी है रविंद्रनाथ टैगोर, सी है दादा भाई नौरोजी और डी है उपरोक्त सभी। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में ब्रिटिश सरकार द्वारा दी गई नाइटहुड की जो पदवी थी वो रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा वापस लौटा दी गई थी। बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चारों का ही आंसर बी है बच्चों, ठीक है ना। चार, five, fifth, six, seventh, eighth, चारों का आंसर आपका बी है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या नौ और दस को और देख लेते हैं। प्रश्न संख्या नौ से दस में दो वक्तव्य जिनमें कथन ए और कारण आर से निरूपित किया गया है, इनको ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प के सामने दिए गए गोले को पेंसिल या पेन, पेंसिल की सहायता से काला आपको करना है। देखिए ए दिया गया है, कथन ए और कारण दोनों सही हैं और कारण ए की सही व्याख्या करता है तो आप आंसर ए लगा देंगे। अगर दोनों सही हैं लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता तो बी लगा देंगे। सी है कथन ए सही है जबकि कारण आर गलत है और डी है कथन ए गलत है जबकि कारण आर जो है वो सही है। नाइन्थ जो क्वेश्चन है, कथन गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया, तो बिल्कुल खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया था। क्यों किया था? क्योंकि गांधी जी हिंदू मुस्लिम एकता के समर्थक थे, बिल्कुल समर्थक थे। उनको पता था कि अगर हिंदू मुस्लिम एक नहीं होंगे तो अंग्रेजों को खदेड़ना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए वो जो है खिलाफत आंदोलन का उन्होंने समर्थन किया था। तो यहाँ पर आंसर आपका ए हो जाएगा। दोनों ही बातें बिल्कुल ठीक हैं और ये एक्सप्लेन भी इसको प्रॉपर कर रहा है।
नेक्स्ट देखिए प्रश्न दस है, गांधी जी ने फरवरी 1922 में अचानक से असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। बिल्कुल ले लिया था 1922 में अचानक से, क्यों? क्योंकि किसानों की एक भीड़ ने चोरा चोरी में पुलिस थाने में आग लगा दी थी और बहुत सारे पुलिसकर्मी वहां पर मारे गए थे। तो ये भी बिल्कुल राइट है, एक्सप्लेनेशन भी राइट है और आंसर भी ए राइट है। ठीक है, ए जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो ये थी आपकी आज की असेसमेंट वर्कशीट। आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। फिर भी कोई डाउट है तो बच्चों आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग प्यारे बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.